हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
सूर सूर तुलसी शशि उड़गन केशव दास, बाकी कवि खदोतसम जह तह करत प्रकाश। इन पंक्तियों में सबसे पहले और सर्वश्रेष्ठ जिस कवि को आंका गया है, जिन्हें कविता जगत का सिरमौर सूर्य कहा गया है, आज हम बात करेंगे उन्हीं कवि श्रेष्ठ सूरदास जी की। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका StudyIQ IAS Hindi channel पे। और जो हमने प्रथा शुरू की थी जिसमें हिंदी साहित्य के जो महत्वपूर्ण विषय हैं उनको हम अपने लेक्चर के माध्यम से पूरा कर रहे थे, उसी दिशा में आज हम बात करेंगे सूरदास की। बाकी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, जहां पे डिटेल में हमने हिंदी साहित्य के इतिहास की बात की है, उसके लेखन की बात की है, महत्ता की बात की है, प्रासंगिकता की बात की है, हमने अमीर खुसरो की बात की, तुलसीदास जी की बात की और आज हम बात कर रहे हैं सूरदास जी। तो बात की जाए आगे की तो बताता चलूं कि StudyIQ IAS में हिंदी साहित्य का नया बैच शुरू हो रहा है 31 मई से। इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, उस डिस्क्रिप्शन उस लिंक पे क्लिक करके आप इस कोर्स से जुड़ी सभी विशेषताओं को देख सकते हैं, समझ सकते हैं। मेरा पूरा टारगेट होगा कि हम इस दौरान हर छात्र के 300 प्लस मार्क प्लस मार्क्स मुकम्मल कर सकें और इस दौरान आपको हर स्तर पे गाइड कर सकें। मेरी कोशिश रहेगी वर्तनी से लेके वाक्य तक, विषय से लेके हर कॉन्सेप्ट तक आपका क्लियर हो और क्लियर हो आपका सिविल सेवा क्रैक करने का सपना। ठीक है, तो देर नहीं करनी, 31 मई से नया बैच शुरू है। आपको प्लेलिस्ट या इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लिंक में आपको हिंदी साहित्य का कोर्स का लिंक मिल जाएगा, वहां जाके आप डिटेल को जान सकते हैं। विकास लाइव कोड का प्रयोग करना न भूलें। तो बात की जाए तो आज हम सूरदास की बात करेंगे और बात की जाए अगर सूरदास की तो इनकी जन्मतिथि और जन्म स्थान को लेके बहुत सारी किंवदंतियां रही, बहुत सारे बातें की गई। चूंकि मैं अब जब तुलसीदास की बात कर रहा था या जब मैं कबीर की बात करूंगा तो आप देखेंगे कि अक्सर इनके जन्म स्थान को लेके बहुत सारी बातें हुई हैं और मतभेद रहा है विद्वानों में। ये जो स्टेटमेंट होता है विद्वान में मतभेद है, <laughs> ये बहुत ज्यादा देखने को मिलता है जब तीन आदि कवियों, मतलब चाहे सूरदास की बात हो, तुलसीदास की बात हो या कबीरदास की बात हो, कहीं ना कहीं विद्वानों में मतभेद रहा ही है। खैर, कुछ हम पुष्ट जो प्रमाण है उनके तरफ चला जाए तो साहित्य लहरी जो है वो सूर की लिखी रचना मानी जाती है और इसमें साहित्य लहरी के रचना काल के संबंध में एक पद मिलता है। लिखा क्या है? मुनि पुनि के रस लेख दसन गौरी नंद को लिखी सुवल संवत पेख। मतलब क्या कि जो 1607 संवत है इसकी बात यहां पे की जा रही है, तो ऐसा माना जा रहा है कि 1607 के आसपास अगर साहित्य लहरी लिखी गई थी तो इसके पहले ही सूरदास का जन्म हुआ होना चाहिए। ठीक है, खैर।
इस ग्रंथ से वल्लभाचार्य जी का भी की बात पता चलती है, जो कि सूरदास जी के गुरु थे। और बात की जाए अगर वल्लभाचार्य की, हालांकि हम लोग थोड़े से डिटेल में इसकी बात करेंगे, तो वल्लभाचार्य ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने जिन्होंने सूरदास जी को, जो दासत्व भाव से अपना लेखन करते थे, कहा कि यार तुम सूर हो, अगर अंधे हो तो घिघियाते क्यों हो, सूर होए के काहे घिघियात हो, ये बात बोली। और उसके बाद सूर ने श्री कृष्ण को सखा भाव में जो अपनाया, तो वात्सल्य की जितनी बिंब उन्होंने प्रस्तुत किए, वात्सल्य की जितनी कविताएं उन्होंने प्रस्तुत की और जिस स्तर तक वो ले गए, कोई कवि नहीं कर पाया। इसलिए हम सूरदास को याद करते हैं और इसीलिए कहा जाता है कि जो वात्सल्य की छटा, जो सजीव दर्शन उनकी कविताओं में, उनके पद्य में मिलता है, न भूतो न भविष्यति, न पहले कभी हुआ, न भविष्य में कहीं देखा गया, न कभी वेस्ट के किसी कवि ने उसके आसपास आने की कोशिश भी की, ठीक है। तो ये तो वल्लभाचार्य जी की बात हुई। खैर बात की जाए और की, तो सूरदास का जन्म 1540 ईस्वी के लगभग माना जाता है, क्योंकि वल्लभ संप्रदाय में ऐसी मान्यता है कि वल्लभाचार्य सूरदास से 10 दिन बड़े थे। वल्लभाचार्य, अभी बात करेंगे वल्लभाचार्य की, घबराना नहीं है। वल्लभाचार्य का जन्म उक्त संवत की वैशाख कृष्ण एकादशी को हुआ था, इसलिए सूरदास की जन्मतिथि वैशाख शुक्ल पंचमी संवत 1535 के समीचीन जान पड़ती है, ठीक है। खैर बात इसकी की जाए तो और चीजें कुछ क्लियर करते चलते हैं। क्या कि अनेक प्रमाणों के आधार पर उनका मृत्यु संवत 1620 से 1648 ईस्वी के मध्य स्वीकार किया जाता है और रामचंद्र शुक्ल जी के मतानुसार इनका जन्म अराउंड 1544 संवत के और मृत्यु संवत 1620 ईस्वी के आसपास मानी जाती है, मानी जाती है, ठीक है। सूरदास जी की जो मृत्यु थी वो गोवर्धन के निकट परसैली नामक गांव गांव में हुई थी और बहुत जगहों पे इसका वर्णन भी मिलता है परसैली का, ठीक है। बात की जाए उसके बाद की तो उनकी आयु सूर सारावली की, जिनकी जो दूसरी एक और ग्रंथ है उसके अनुसार क्या मानी जाती है, सड़सठ वर्ष मानी जाती है, सिक्सटी सेवन ईयर्स मानी जाती है, ठीक है। बात की जाए उसके बाद की तो चौरासी वैष्णवन की वार्ता के आधार पे उनका जन्म रूनकता अथवा रेणु का जो क्षेत्र होता है, जिला आगरा में ये पड़ता है, वहां पे हुआ था। अब यहाँ पे एक किताब की बात हुई है चौरासी वैष्णव की वार्ता, और जब ये बात चल ही रखी है तो क्यों ना हम इसको थोड़ा सा डिटेल में इसलिए बात कर लें क्योंकि इनसे जुड़े बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी बात हम लोग आज करेंगे, ठीक है, जिनकी बात आज हम लोग करेंगे, ठीक है। बात की जाए अगर चौरासी वैष्णवन की वार्ता की तो इसके जो लेखक माने जाते हैं उनका नाम है गोकुलनाथ। ऐसा माना जाता है कि गोकुलनाथ जी जो थे, इन्होंने चौरासी वैष्णवन की वार्ता में अपने बाबा जी यानी अपने पिताजी के जो पिताजी थे उनका और उनके शिष्यों के साथ जो संवाद है उसको भक्तिमय तरीके से उन्होंने प्रस्तुत किया। किसने किया? गोकुलनाथ जी ने, ठीक है। गोकुलनाथ जी ने, एक मिनट, गोकुलनाथ जी ने अपने बाबा जी जो थे उनके और उनके जो शिष्यों के साथ का संवाद था उसको चौरासी वैष्णवन की वार्ता में, चौरासी वैष्णवन की वार्ता में, चौरासी वैष्णवन की वार्ता में कहीं ना कहीं उन्होंने प्रस्तुत किया, ठीक है। बात की जाए गोकुलनाथ जी के पिताजी की, विट्ठलनाथ, विट्ठलनाथ जी की, तो कहीं ना कहीं जो विट्ठलनाथ जी जो थे, इनका इनके शिष्यों के साथ जो संवाद था वो भी गोकुलनाथ जी ने ही लिखा और उसको क्या बोला, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता, ठीक है, दो सौ बावन वैष्णव वार्ता, और यह है चौरासी वैष्णवन की वार्ता। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने उनके पिताजी का नाम विट्ठलनाथ जी का तो नाम लिखा, लेकिन ये जो चौरासी वैष्णवन की वार्ता है इसका नाम किससे जुड़ता है? जो मैंने उनके पिताजी के पिताजी यानी कि जो बाबा जी की बात की वो कौन थे? तो वे थे आदिश्री वल्लभाचार्य जी, आदिश्री वल्लभाचार्य जी। और जो चौरासी वैष्णवन की वार्ता है, चौरासी वैष्णवन की जो वार्ता है वो इनका और इनके शिष्यों के बीच का जो संवाद है, विभिन्न जो टेक्सचर्स आदान प्रदान हुए, ठीक है, उन सूक्तियों का यहाँ पे संग्रह है, ठीक है। और उनके जो शिष्य हैं उनका भी इसमें जिक्र है, सेम विट्ठलनाथ जी के साथ में उनका भी यहाँ पे जिक्र है। तो गोकुलनाथ जी जो थे, गोकुलनाथ जी ने चौरासी वैष्णवन की वार्ता और दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता लिखी। एक में उनके पिता विट्ठलनाथ और एक में विट्ठलनाथ जी के जो पिता हैं वल्लभाचार्य, उनका मेंशन मिलता है। बात की जाए वल्लभाचार्य की, तो वल्लभाचार्य जी कौन थे? वल्लभाचार्य जी अगर आपने पढ़ा हो तो ये शुद्धाद्वैतवाद, शुद्धाद्वैतवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं, ठीक है। और शुद्धाद्वैतवाद क्या है, द्वैतवाद क्या है, विशिष्टाद्वैतवाद क्या है, द्वैताद्वैतवाद क्या है, अद्वैतवाद क्या है, शैवाद्वैतवाद क्या है, इस पे किसी कक्षा में बाद में जिक्र करेंगे। लेकिन अभी बता दूं कि कहीं ना कहीं शुद्धाद्वैतवाद जो है वो जो कृष्ण भक्ति धारा की एक प्रमुख लीक बनता है, एक प्रमुख लीक बनता है और उसमें बहुत सारे कृष्ण भक्त कवि जो हैं वे अपने लेख लिखते हैं। तो यही वल्लभाचार्य जी जो थे, यही किसके गुरु माने जाते हैं? यही गुरु माने जाते हैं सूरदास जी के, यही मान गुरु माने जाते हैं सूरदास जी के, सूरदास जी के गुरु माने जाते हैं। और ये वही सूरदास हैं जिनको वल्लभाचार्य जी के जो पुत्र थे विट्ठलनाथ जी, इन्होंने अष्ट छाप के कवियों में स्थान दिया था और कहीं ना कहीं सबसे ऊपर नंबर पे रखा था किसको, किसको? सूरदास को। तो ये कुछ कहानी है। गोकुलनाथ जी, वल्लभा गोकुलनाथ जी, उनके पिता विट्ठलनाथ जी, उनके पिता वल्लभाचार्य जी, वल्लभाचार्य जी के शिष्य सूरदास जी, जिन्हें अष्टछाप में स्थान दिया। तो अष्टछाप के कवि क्या है, शुद्धाद्वैतवाद और बाकी जो सिद्धांत क्या है, इन पे हम आराम से एक वीडियो करेंगे। फिलहाल जो हम बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं सूरदास जी की। तो वापस आया जाए अगर इसमें, तो बात क्या है कि चौरासी वैष्णव की वार्ता के आधार पर हमें क्या पता चलता है कि उनका जन्म रूनकता अथवा रेणुका क्षेत्र में हुआ था, जो आगरा के अंतर्गत आता है। बात की जाए उसके आगे की, तो मथुरा और आगरा के बीच गऊ घाट पे ही निवास करते थे। गऊ घाट हालांकि एक इलाहाबाद यानी प्रयागराज में भी है, पर ये गौ गौ गऊ घाट जो है ये मथुरा और आगरा के पास में। बात की जाए तो भाव प्रकाश।
बात की जाए तो भाव प्रकाश में सूर का जन्म स्थान सीही नामक ग्राम बताया गया है, लेकिन चलो जो ज्यादा प्रामाणिक है चौरासी वैष्णव की वार्ता उसकी बात माना जाए, क्योंकि अक्सर अधिकतर जगह पे कहीं ना कहीं रेणुकता जो है वही मिलता है, ठीक है। बात की जाए उसके आगे की तो सूरदास के पिता रामदास सारस्वत सारस्वत ब्राह्मण थे और बहुत प्रसिद्ध गायक थे। ऐसा कहा जाता है कि जो गेयता है, जो सूरदास के पदों में जो गेयता आई है, कहीं ना कहीं उसका श्रेय उनके जो पिताजी थे रामदास सारस्वत जी, उनको जाता है, ठीक है। बात की जाए उसके आगे की तो मैंने बता दिया ये सूरदास जी के साथ ही कि गौघाट पे आके बस गए थे। उसके आगे की बात यही उनकी भेंट श्री वल्लभाचार्य से हुई और वे उनके शिष्य बन गए, उनके शिष्य बन गए। बात उसके आगे की तो वल्लभाचार्य जी ने उनको पुष्टि मार्ग में दीक्षित करके कृष्ण लीला पद गाने का आदेश दिया। सूर हो के का सूर होए के काहे घिघियात हो, ये बात जब वल्लभाचार्य ने कही तो उन्होंने पुष्टि मार्ग की बात की। पुष्टि मार्ग की बात भी हम सिद्धांतों के साथ में करेंगे जो इस बात को क्लियर करता है, पुष्ट करता है कि जब आप अपने, ये शुद्धाद्वैत की बात को स्पष्ट करता है पुष्ट मार्ग, जब आप अपने जो ईष्ट है ना उनको पाने के लिए ललायित होते हैं और उनकी भक्ति में खुद को न्यौछावर करते हैं, तो इस बात की पुष्टि होती है कि आपको स्वर्ग मिलेगा या आप अपनी जो किस क्या कहते हैं भव सागर को आप पार कर जाएंगे। पुष्टि मार्ग पर कभी डिटेल में बात करेंगे, जो कि ये एक लाइन में या दो लाइन में कह देने वाला आ, सिद्धांत नहीं है। पुष्टि मार्ग की बात होगी तो आपको शुद्धाद्वैत समझना होगा, शुद्धाद्वैत को समझना होगा तो आपको अद्वैत को समझना होगा, और फिर आपको विशिष्टाद्वैत भी समझना होगा, द्वैताद्वैत भी समझना होगा, द्वैत भी समझना होगा, और फिर कहीं बात होगी शैवाद्वैत की तो हम उसको भी बात करेंगे, ठीक है। बात की जाए उसके आगे की तो वल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ ने, बिल्कुल मैंने बात की, अष्टशाप की स्थापना की, उसमें सूरदास को स्थापित किया गया। सूर के अंधत्व को लेके कि वे सूर थे कि नहीं वास्तविकता में, सूर मतलब अंधा भी होता है, विवाद है। कुछ विद्वान इन्हें जन्मांध मानते हैं, लेकिन कुछ कहते हैं कि जिस आधार पे श्री कृष्ण की बाल लीलाओं का इन्होंने वर्णन किया है, ठीक है, उनके रंग रूप छटाओं का जो वर्णन किया है, ठीक है, उनकी एक एक मुस्कान का जो वर्णन किया है, वो कोई अंधा व्यक्ति नहीं कर सकता। खैर इसमें जो विवाद है वो तो चलता रहेगा, न सूरदास है, न वल्लभाचार्य, न विट्ठलनाथ है, न उनके आसपास के कोई कवि हैं, तो इसको साहित्य और इतिहास पे छोड़ा जाए। अभी ये बात कि सूरदास थे और ऐसा माना जाता है कि वे जन्मांध थे, जन्म से ही अंधे थे। और कई बार यह भी कही जाती है बात कि चूंकि गांव में आप देखेंगे कि किसी की जो विकृति होती है अक्सर उसके नाम पे नाम रख दिया जाता है, और जिस समाज से वे आते हैं तो ये जरूर पॉसिबल है कि इनका नाम सूरदास इसीलिए रख दिया गया होगा क्योंकि इनके जो पिता थे उनका नाम रामदास था, तो दास शब्द कॉमन था, और सूर थे चूंकि ये अंधे थे तो सूरदास नाम रख दिया गया होगा। बात की जाए उसके आगे की तो सूरदास द्वारा रचित ग्रंथ क्या है, सूरसागर। सूरसारा वाली साहित्य थोड़ा थोड़ा सा इसको देख लेते हैं। सूरसागर में सूरसागर के जो वर्ण विषय का आधार क्या है, श्रीमद् भगवत है, श्रीमद् भगवत है, ठीक है। और भक्ति को भव्य एवं उदात्त चरित्र में चित्रित करते समय श्रृंगार और माधुर्य का जैसा वर्णन सूर्य ने किया है अपने सूरसागर में, वैसा उनसे पूर्व किसी ने नहीं किया। और जब ब्रज भाषा की बात आए तो सूर्य से बेहतर कौन। और एक बात और बता दूं, हम कई बार जब साहित्य को तोलते हैं, नापते हैं, देखते हैं विद्वानों के टेक्सचर से, जो विद्वानों का जो लेखन है उसके द्वारा, तो हमें कहीं ना कहीं एक विवाद दिखता है कि अवधि या ब्रजभाषा। लेकिन आप अगर क्षेत्र देखें और समय काल देखें तो ब्रजभाषा कहीं ना कहीं जो स्वतंत्रता का पूर्वार्ध है, या आप कह सकते हैं द्विवेदी युग का जो काल है, वहां तक पहुंचती है, वहां तक अवधि नहीं पहुंच पाई। तो कहीं ना कहीं हमें इसका श्रेय सूरदास जी को भी देना चाहिए कि जिस स्तर पर उन्होंने ब्रज भाषा को प्रचलित किया और ऐसा प्रचलित किया, ऐसा सजीव प्रचलित किया कि आज भी जब हम गाते हैं कि मैया मैं तो नंद चंद खिलौना ले हूं, तो स्पष्ट हो जाता है, वो भाव हमारे मन में आ जाते हैं, है ना। हम दिख जाता है कि एक बच्चा है वो अपने मां से चांद मांग रहा है, ठीक है। बात की जाए उसके आगे की तो सूर सारावली इनकी अगली ग्रंथ है। इसमें विद्वानों ने इस ग्रंथ को विवादास्पद माना है, तथापि रचना शैली, विषय वस्तु, भाषा, भाव सभी दृष्टियों से यह सूरदास की प्रामाणिक रचना मानी जाती है। इसको, इसमें लगभग 1107 छंद हैं, ठीक है, 1107 छंद है इसमें। बात की जाए साहित्य लहरी की तो इस ग्रंथ में सूरदास के दृष्टकूट पद संकलित हैं जिनकी संख्या 118 है। रीति शास्त्र का विवेचन भी इन पदों में मिलता है, विशेष रूप से नायिका भेद और अलंकार रूप निरूपण इस ग्रंथ की विषय वस्तु है। अब देखिए, जब रीति शास्त्र की बात आएगी तो रीतिकाल की बात आएगी, रीतिकाल की बात आएगी तो कुछ चीजें आएंगी जहां पे नायिकाओं की बात आएगी, जहां पे भोग मूलक विषय की बात आएगी, जहां पे बात आएगी अलंकरण की या अलंकारों की। जब रीतिकाल हम पढ़ेंगे तो उसको समझेंगे, लेकिन फिलहाल अगर बात की जाए तो साहित्य लहरी में नी, जो नीति शास्त्र है उसका विवेचन हमें कहीं ना कहीं देखने को मिलता है। बात की जाए उसके आगे की तो कृष्ण को, श्री कृष्ण को जन जन के हृदय में प्रतिष्ठित करने का श्रेय सूरदास को ही दिया जा सकता है, क्योंकि वे ब्रज भाषा के सर्वश्रेष्ठ कवि माने जाते हैं और उनके संबंध में कही गई ये उक्ति उनकी महानता को प्रदर्शित करती है। खैर, इसकी तो मैं बात कर चुका हूं, या क्योंकि का उत्तर मैं दे दूं क्यों कहा जाता है, क्योंकि क्योंकि क्या कि अगला सेंटेंस शुरू हो गया था तो आपको भी लग रहा होगा कि सर जी क्या ही कहे जा रहे हैं। खैर मैं बताता हूं, जब हम बात करते हैं मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की तो हमें ध्यान आते हैं गोस्वामी तुलसीदास। जब हम बात करते हैं श्री कृष्ण की तो यूं तो रसखान और मीरा भी हमें दिखते हैं, ठीक है, यूं तो रसखान और मीरा और, और भी कई कवि हमें दिखते हैं, तथापि जो व्यक्ति सबसे स्थापित तौर पे श्री कृष्ण को अधिकार के साथ अपना सखा बुलाता है, श्री कृष्ण को अधिकार के साथ, अधिकार के साथ अपने साथ चलने को बोलता है, श्री कृष्ण को अधिकार के साथ उनकी सभी बाल लीलाओं का वर्णन करता है, वो एकमात्र व्यक्ति हैं सूरदास। इसलिए हम यहां पे कहते हैं कि श्री कृष्ण को जन जन के हृदय में प्रतिष्ठित करने का श्रेय सूरदास को जाता है। फिर बाकी तो मैंने बात किया जो सजीव बिंबों की बात करते हैं, बिंबों की सजीवता की बात करते हैं, उसमें तो सूरदास का कोई सानी नहीं है, दूर दूर तक कोई सूरदास का हाथ पकड़ते नहीं दिखता। ठीक, वापस आ जाते हैं कि उनकी जो उक्ति शुरुआत मैंने इसी से की थी कि सूर सूर तुलसी ससी उड़गन केशव दास, अब के कवि खदोत्सम जह तह करत प्रकाश। ठीक है, मतलब सूर जो है वो सूर्य है, तुलसी शशि यानी चंद्रमा है।
उड़गन केशवदास तारों के समान केशवदास है। केशवदास रीतिकाल में इनको पढ़ेंगे, ठीक है। केशवदास के रामचंद्र का हम लोग जब रीतिकाल की बात करेंगे तो पढ़ेंगे। बाकी जो कवि हैं वो खदो सम है, यहीं कहीं प्रकाश करते रहते हैं, लेकिन जो हमेशा से प्रकाशवान पूरी दुनिया को करते आए हैं सूर्य के समान, वो कौन है? सूर्य है। तो उसे पता लग जाता है कि सूर्य की महत्ता क्या है। बात की जाए उसके आगे की तो सूर्य का संपूर्ण काव्य गेय है। गेय मतलब जिसको आप गा सकते हैं। जब हम आगे हिंदी साहित्य पढ़ेंगे तो हम गीतों के अलावा प्रगीत पढ़ेंगे। उनके साथ खास बात क्या है कि उनमें गेयता उतनी नहीं मिलती है। तो वो जब आएंगे तो कहीं ना कहीं गेयता, कहीं प्रगीत जब हम बात करेंगे तो हम बात करते हैं छायावाद की, और छायावाद में भी निराला की, और उस समय से कहीं ना आप देखेंगे कि गेयता कहीं कम हो जाती है, तुकांत जो होता है वो कहीं कम आपको दिखेगा। लेकिन जब सूरदास की बात करते हैं तो गेयता बहुत ज्यादा दिखता है, जिसके विभिन्न राग रागनियों में गाया जा सकता है। वे भक्त शिरोमणि शिरोमणि कहे जाते हैं, उसी परंपरा के कवि हैं जिसमें चंडीदास, विद्यापति और नामदेव आदि कृष्ण भक्त आते हैं। श्रृंगार और वात्सल्य के तो वे सम्राट माने जाते हैं, और अन्य कवियों ने इन विषयों पे जो कुछ लिखा है वह सूर की जूठन ही मानी जाती है, ठीक है। इसीलिए किसी कवि ने सूर के विषय में क्या कहा है कि तत्व तत्व सूरा कही और सब झूठी। जो मूल तत्व है, जो प्रमुख तत्व है कृष्ण के बारे में, भागवत के बारे में, वो सूरदास ने कहा है। बाकी सबने तो बस उनका जूठन ही लिखा है, बाकी सबने तो बस उनका जूठन ही लिखा है। सूरदास के बारे में कहा गया है, ठीक है। बाकी इसकी सच्चाई और इसके जो विस्तार है उस पर कभी चर्चा कीजिएगा या कभी खुद से भी पढ़िएगा, अपना सत्य खोजने की कोशिश कीजिएगा। जो प्रमाण मिलते हैं वो तो यही कहते हैं। बात की जाए वात्सल्य रस के सम्राट के रूप में, तो जो सूरदास के साथ एक बहुत बड़ा अलंकरण जुड़ता है वो उनके वात्सल्य को श्रेष्ठ साबित करता है, और सिर्फ साबित नहीं करता है, वो श्रेष्ठ के रूप में स्थापित करता है। अगर सूरदास की बात की जाए तो बाल सौंदर्य एवं स्वभाव के चित्रण में जितनी सफलता सूर को मिली है, कृष्ण के बाल सौंदर्य एवं स्वभाव के चित्रण में जितनी सफलता सूर को मिली है उतनी अन्य किसी को नहीं, न भूतो न भविष्यति, ठीक है। वे अपनी बंद आंखों से वात्सल्य का कोना कोना झांक आए हैं, ऐसा आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं। जब रामचंद्र शुक्ल किसी कवि के बारे में ऐसी बात कहें तो ये मान लीजिए कि वे श्रेष्ठ हैं, वे कवि श्रेष्ठ हैं। जब रामचंद्र शुक्ल जी के सभी समीकरणों में वे फिट बैठते हैं और उसमें भी अव्वल आते हैं, तो भाई आप मान के सकते हैं, आप पूरी जिसे कहते हैं ना कि पूरी अश्योरिटी के साथ आप मान सकते हैं कि वे श्रेष्ठ हैं। तो सूर के पास में यही बात कहते हैं सूरदास। और आगे की बात की जाए तो कृष्ण के बाल रूप की एक झांकी हम देख लेते हैं। हौ बलि जाऊं वो छबीले लाल की, धूसर धूरी घुटुवन घुटुरुवन रेगनी बोलन वचन रसाल की। मैं बल जाऊं अपने छबीले कृष्ण की, ठीक है, धूसर धूरी मतलब उनके क्या कहते हैं, घुटुरुवन रेगनी, मतलब अपने घुटने के बल पे वे रेंग रहे हैं, जिसे बकैया चलना कहते हैं, चल रहे हैं, और उनके पांव में धूसर, वो जो धूल है वो लग जा रही है, और बोलन वचन रसाल की, और उससे वो जो बोलते हैं और वो जैसे दिखते हैं उसमें जो आनंद मिलता है उसकी कोई कल्पना नहीं है। कौन कह रहा है? सूरदास कह रहा है। अब देखिए ना कि क्या बाल रूप की झांकी निकाली। आप सोचो, आपको बच्चा इमेजिन हो गया होगा जो किसी आंगन में चल रहा है, पांव में उसको धूल लगी है और वो अपनी माँ की तरफ मुंह में माखन लगा हुआ आगे बढ़ रहा है, याद आ गया होगा, मैं निश्चित कर। इसीलिए कहा जाता है कि इनके जो बिंब हैं वो एकदम सजीव हैं। बात की जाए उसके बाद की तो बाल वृत्तियों का वर्णन अद्भुत तरीके से किया गया है। जैसे मैया कभई बढ़ेगी चोटी, कितनी बार मोहि दूध पिबत भई, यह अजहू है छोटी। मैया मेरी चोटी कब बढ़ेगी, मैं कितनी बार तो दूध पी चुका हूं, ठीक है, और अभी भी ये छोटी है। वो फिर तुलना भी किससे करते हैं, बलराम से, कि इनकी चोटी तो बड़ी बढ़ जाती है, मेरी चोटी क्यों नहीं बढ़ रही है। अब ये जो बाल वृत्ति है ना, बच्चा कहता है कि मम्मी मैं कब लंबा होऊंगा, कब आ, मोटा होऊंगा, या कब साइकिल मिलेगी, उस तरीके की बातें कृष्ण के संदर्भ में अगर देखी जाए तो चोटी की बात करती है कि मेरी चोटी नहीं बढ़ रही है, मैं इतना तो दूध पी चुका हूं, उसके बाद दूध की चोटी क्यों नहीं बढ़ रही। <laughs> तो खैर बाल सुलभ जो चेष्टाएं हैं वो दिख जाती हैं, सजीवता आ जाती है। बात की जाए तो बाल आक्रोश का चित्रण, मैया मोही दाऊ बहुत खिजायो, मोसे कहत मोल को लीनो, तू जसुमति कब जायो। अपनी मां से शिकायत कर रहे हैं कि मां जो दाऊ है ना, जो बलराम है, वो मुझे बहुत गुस्सा दिला रहे हैं, वो मुझसे कह रहे हैं कि तुम्हें खरीदा गया है, तुम्हें मोल लेके खरीदा गया है, जसुमति कब जायो, तुम जसोदा माता के पुत्र नहीं हो। तो एक वो हर वो जो बड़ा भाई छोटे भाई से कहता नहीं कि तुमको चौराहे से उठा लाए, कचरे से उठा लाए, यहां से खरीद लाए, अस्पताल से उठा लाए, <laughs> वैसा ही बलराम कह रहे हैं और उसके प्रति आक्रोश जता रहे हैं। कौन? श्री कृष्ण। और वर्णन कौन कर रहा है? वात्सल्य सम्राट सूरदास। बात उसके आगे की की जाए तो फिर क्या है, माता हृदय की झांकी क्या दिखता है, यशोदा हरि पालने झुलावे, यशोदा हरि को पालने में झुला रही है, हिल रावे दुलराए मल्हावे जोई सोई कछुगावे, लाल को आउरी निदरिया काहे न आनी सुवावे। ठीक है, यशोदा श्री कृष्ण को पालने में झुला रही हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है उनके लिए वे रात में लोरी भी गा रही हैं, फिर जब वो सो जाते तो उन्हें लगता है ऐसा ना हो कि वो किसी शोर से उठ जाएं, तो पालने को धीमे धीमे झुलाती हैं, उनकी नींद न टूट जाए इसका बहुत ध्यान रखती हैं। बात उसके आगे की जाए बाल लीलाओं के रूप में तो मैया मैं नहीं माखन खायो, कितनी बार सुन चुके हैं, मैया मैं नहीं माखन खायो, ख्याल परे ये सखा सबे मिली बरबस मुख लिपटायो, मैं बालक बहियन को छोटो छीको के ही विधि पायो। <laughs> अपनी माँ से कह रहे हैं कि माँ मैंने माखन नहीं खाया है, अभी ध्यान आया, अभी ध्यान आया। क्या ध्यान आया? मुझे ध्यान आया कि जो मेरे बाल सखा हैं, जो मेरे सखा हैं, इन्होंने मिलके मेरे मुंह पे माखन लगा दिया है और मैं बालक भैयन को छोटू, मैं तो बच्चा हूं ना, मेरा हाथ छोटा है, मैं वो जो छींका है वहां तक कैसे पहुंच पाऊंगा? इसका मतलब मैंने माखन नहीं खाया, मेरे दोस्तों ने मेरे मुंह पे माखन लगा दिया है। सूरदास कहते हैं ये बाल छटा है, ये है वात्सल्य जो सजीव दिखता है। बात की जाए तो बाल हट का वर्णन, मैया मैं तो छंद खिलौना ले हूं, जह लोटी अबे धरनी पे तेरी गोद नाए हूं। माँ मुझे चंद्रमा ही चाहिए खिलौने के रूप में, और जो आप ना दोगी तो मैं लौटने लगूंगा धरती पे और आपकी गोद कभी नहीं आऊंगा। वो होता है ना कि वो मेले में बच्चा जाता है और उसको वो लट्टू चाहिए रहता है, वो नाव चाहिए रहती है, वो पिपीरी चाहिए रहती है, वो नहीं मिल पाती है तो लौटने लगता है। बिल्कुल वही बाल सुलभ चित्रण सूरदास यहाँ पे कृष्ण जी का करते हैं। बात उसके आगे की की जाए तो उन्होंने केवल बाल लीला का ही चित्रण नहीं किया, अपितु बालकों के मानसिक प्रवृत्ति का भी हृदयग्राही आकर्षक वर्णन किया। देखिए अभी तक जितने बिंबों की मैंने बात की, जिन जिन आ, सूर के पदों पे हमने चर्चा की, आपको नहीं ऐसा लगा कि सजीव कोई बच्चा आपके सामने जिद कर रहा है, लोट रहा है, सो रहा है, खेल रहा है, मनुहार कर रहा है, आक्रोश जता रहा है? लगा ना? बस उसी की बात। बाल चेष्टाओं प्रवृत्तियों की अभिव्यक्ति बाल मनोविज्ञान के परिप्रेक्ष्य में सूर ने की है और इसमें उन्हें पूरी सफलता भी मिली है। निश्चय ही सूरदास का वात्सल्य वर्णन हिंदी साहित्य की अपूर्व निधि है, जिस पर हमें गर्व करना चाहिए और हम गर्व कर सकते हैं। ठीक है, बात इसके आगे की की जाए तो सखा भाव की भक्ति देख लीजिए। ठीक है, क्या है? आज ही एक एक करी टरी हो, कै तुम ही कै हम ही माधो अपने भरोसे लरी हूं। ठीक है, <laughs> आज तो तुमसे एक, क्या कहते हैं, एक के बदले एक तो होके रहेगा, आज तो तुमको एक एक करके मैं जवाब दूंगा। ठीक है, कै तुम ही कै हम ही माधो अपने भरोसे लड़ियो, हम अपने भरोसे लड़ेंगे और तुमको समझा के, मतलब अपने सखा से जो प्यार में होने वाली लड़ाई है ना, उसकी बात कर रहे हैं, लेकिन पूरे अधिकार के साथ सूरदास लिख रहे हैं, वो सखा भाव दिखता भी है यहाँ पे। अगली बात देख लीजिए, कृष्ण भक्ति के प्रति अनन्यता, श्री कृष्ण के कैसे भक्त थे सूरदास देख लीजिए। सूर की भावना अनन्य है, वे कृष्ण के प्रति पूर्णतः समर्पित भक्त हैं, उन्होंने कृष्ण के अतिरिक्त और कोई आश्रय नहीं दिखाई पड़ता। क्या कहते हैं? मेरो मन अनंत कहां सुख पावे, जैसे उड़ी जहाज को पंछी फिर जहाज पे आवे। जो मेरा मन है वो बिना श्री कृष्ण के कैसे सुख पा सकता है? ये तो बिल्कुल वैसे ही है जैसे जहाज से पक्षी उड़ के जाता है और वापस जहाज पे आता है। जो मेरे खेवैया हैं, जो मेरे पालनहार हैं, जो मेरे तारणहार हैं, वे तो श्री कृष्ण हैं, उनसे दूर मैं कैसे जा सकता हूँ?
तो ये बात है इसकी, और बाकी सूरदास पे और भी बातें होती रहेंगी। हमने सूरदास की जो शुरुआत थी हमने उसकी बात की, वल्लभाचार्य की बात की, अष्टछाप की बात की, विट्ठलनाथ की बात की, गोकुलनाथ की बात की, बात की हमने थोड़ी बहुत शुद्धाद्वैतवाद की, कभी इसकी डिटेल में चर्चा की जाएगी। बात की हमने सूरदास के वात्सल्य वर्णन की, बात की हमने सूरदास के सखा भाव वर्णन की, बात की हमने सूरदास के जो भक्तगत उनका वर्णन था उसकी बात की, और हमने देखा कि क्यों सूर को वात्सल्य सम्राट कहा जाता है। हमने समझा क्यों सूर की छवि सूर्य के समान कविता जगत में मानी जाती है। तो ये था सूर के बारे में कुछ बेसिक सी जानकारी। आशा करता हूं कि आप सबको अच्छा लगा होगा। बाकी ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, अगर आप चाहें तो इस पर जुड़ सकते हैं, ये स्कैन कोड करके आप जुड़ सकते हैं। ऑफिशियल विकास टेलीग्राम चैनल का नाम है। ये पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा और इसके पहले के भी जो पीडीएफ है वो मैं अपलोड कर दिया हूं, आप वहां पे जाके देख सकते हैं। बाकी आज एक प्रश्न है जो मैं आपसे पूछ के जाता हूं, जिसका उत्तर आपको टेलीग्राम चैनल पे कल दूंगा। वो ये कि जब हमने बात की, हमने किसकी बात की, हमने बात की यहां पे शुद्धाद्वैतवाद की बात की, ठीक है, और मैंने बताया कि इसके प्रवर्तक कौन है, वल्लभाचार्य हैं। आज का जो प्रश्न है, आज का जो प्रश्न है वो मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप उसका उत्तर जरूर दीजिएगा। इसका उत्तर या अगले वीडियो के शुरुआत में मैं दे दूंगा या मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे जो बताया ऑफिशियल विकास करके उसमें दूंगा। क्या है आज का प्रश्न कि अद्वैतवाद एवं विशिष्टाद्वैतवाद, अद्वैतवाद एवं विशिष्टाद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन थे? ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर आपको कहां देना है? इस प्रश्न का उत्तर आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। इस प्रश्न का उत्तर आपको मेरे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिस पे आप स्कैन करके यहाँ पे जुड़ सकते हैं। ऑफिशियल विकास करके है, आप स्कैन करेंगे, माफ कीजिएगा, आप स्कैन करेंगे तो आपको ये टेलीग्राम चैनल दिख जाएगा, आप इससे जुड़ जाइए, इस पे उत्तर आपको मिल जाएगा। बाकी अगर आप जुड़ के उस पर कॉमेंट करेंगे तो वहां पे भी आप उत्तर अपना दे सकते हैं। बाकी StudyIQ IAS देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन शुभ हो। ये प्लेलिस्ट जरूर देखते रहिएगा। शुक्रिया।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.